Hello everyone, welcome back Civil Mantra. आप सभी का Civil Mantraa पे स्वागत है। मेरा नाम राकेश पाठक है और मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ Geotechnical engineering. अगर बात करें आज इस पार्टिकुलर लेक्चर्स की, तो आज हम एक नए यूनिट को स्टार्ट कर रहे हैं, एक नए चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम बात करने वाले हैं stress distributions के बारे में कि soils में हमारी जो स्ट्रेसेस जनरेट होती हैं उस स्ट्रेसेस को हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। आप जानते हैं कि जैसे मान लीजिए कि सॉइल है, सॉइल पे हमें स्ट्रक्चर्स को बनाने हैं, लाइक अगर कोई मॉल बनाना है, मल्टीनेशनल्स मल्टी अगर बात करें मल्टी बिल्डिंग बनानी है, ठीक है, मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग बनानी है, हाई रेज बिल्डिंग बनानी है, तो वहाँ पे हमें देखना पड़ता है कि soils स्ट्रेस जो भार के कारण जो स्ट्रेस आ रहा है उस स्ट्रेस को रजिस्ट कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी। इन सारी चीज़ों के बारे में भी, इन पैरामीटर के बारे में भी हमें बात करनी पड़ती है। तो देखिए आज हम बात करने वाले हैं इस पार्टिकुलर अगर बात करें यूनिट की, तो यूनिट फोर्थ की, जिसमें हम बात करने वाले हैं stress distribution in soil, जिसमें सबसे पहले ही समझेंगे कि stress distribution in soil का मतलब क्या है, क्या इसका मतलब है। इलास्टिक कांस्टेंट ऑफ सॉइल के बारे में बात करेंगे, दियर डिटर्मिनेशंस के बारे में भी बात करेंगे। Boussinesq इक्वेशंस की अगर हम बात करें तो क्या होते हैं और वर्टिकल स्ट्रेसेस के लिए इन्होंने कौन सा इक्वेशन जनरेट किया था, ठीक है ना, वो भी बात करेंगे। फिर westergaard के इक्वेशंस के बारे में समझेंगे, दोनों के बारे में यहाँ पे डिफरेंस भी देखेंगे। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में भी पूछा जाता है वो पूछा जाता है इनके एजम्पशन के बारे में कि इन्होंने क्या एजम्पशन माना और westergaard ने क्या एजम्पशन थे उनके बारे में। फिर यहाँ पे stress distribution की बात करेंगे, फिर अंडर लोडेड एरिया की बात करेंगे, कॉन्सेप्ट ऑफ प्रेशर बल्ब की बात करेंगे कि प्रेशर बल्ब क्या होते हैं, कैसे जनरेट होते हैं। फिर यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि शियर स्ट्रेंथ क्या होते हैं, डिटर्मिनेशन कैसे करते हैं, ट्राई एक्सियल शियर टेस्ट क्या होते हैं। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे कि शियर स्ट्रेस क्या होता है। देखिए शियर स्ट्रेस क्या होता है, शियर स्ट्रेसेस के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो समझते हैं कि सबसे पहले कि शियर स्ट्रेस जो हमारे होते क्या हैं, कैसे ये हमारे बिल्डिंग्स में या हमारे soils में आते हैं बिल्डिंग के थ्रू। तो सबसे पहले देखिए समझते हैं कि यहाँ पे कि हमारी सबसे पहले सर मुझे बताइए कि स्ट्रेस जो आ रही है, तो सबसे पहले मैं बात करूंगा यहाँ पे stress distribution की। stress distribution की देखिए ध्यान से समझेंगे, बहुत आ, समझ में आ जाएगा, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। देखिए stress distribution का मतलब क्या है। stress distribution का मतलब ये है सर, जैसे मान लेते हैं कि ये हमारी क्या है, सॉइल है, मान लेते हैं ये हमारी सॉइल थी।
ये क्या है, सॉइल है। अब इस सॉइल के ऊपर हम क्या कर रहे हैं, लोड को लगा रहे हैं। ये लोड किस चीज़ का हो सकता है, ये लोड हमारी बिल्डिंग का हो सकता है या कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर जो हम खड़ा कर रहे हैं सॉइल्स के ऊपर। इस इस इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण या इस जो कंस्ट्रक्शंस वर्क के कारण हमारे सॉइल पे स्ट्रेसेस जनरेट होंगे, तो स्ट्रेसेस को सॉइल में हमें क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। मतलब क्या है कि जैसे मान लेते हैं कि ये क्या है, सॉइल है, ये सॉइल है, मतलब ये हमारा क्या है, अर्थ है। अब इस पे हमने लेटेस्ट सपोज कि क्यू लोड लगाया, क्यू अमाउंट का लोड लगाया, तो इस लोड के कारण हमें यहाँ पे स्ट्रेसेस देखने को मिलेंगे इस सॉइल के अंदर। ये क्या है हमारे stress distribution, इसको हम कह रहे हैं, ठीक है ना, stress distribution, यानी हम स्ट्रेस को क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। इसको देखिए, स्ट्रेस को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, मतलब क्या हुआ, इसका कहने का मतलब ये है कि सर आप ये कह रहे हैं कि जब हम क्यू अमाउंट का, ये हमारा क्या है, लोड है, क्यू अमाउंट का जब हम लोड लगाते हैं तो stress distribution यहाँ पे होता है। किस तरीके से होता है, क्योंकि इसकी कोई ना कोई हाइट ऑफ, यहाँ पे कुछ ना कुछ हाइट होगी, ठीक है ना। इसका मतलब क्या कह रहे हैं सर आप, आप ये कह रहे हैं कि ये जैसे इसको क्या है, हमने लिया जेड, ये जेड हाइट पे क्या है कि यहाँ पे हमने कहा कि यहाँ जेड हाइट पे हमने क्या कहा क्या, और ये मान लेते हैं पी है, इनके बीच में मान लेते हैं इस तरीके से हमने एक ग्राफ बनाया। हम स्ट्रेस को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, अल्टीमेटली जो हम क्या कर रहे हैं, स्ट्रेस को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो मान लेते हैं ये रेडियस है, तो हम यहाँ पे ये कह रहे हैं कि सर आपने ये कहा कि जो लोड अमाउंट कर रहे हैं, हमने लोड को यहाँ पे लगाया, तो उसके बाद इस soils के थ्रू हमारी लोड के कारण जो स्ट्रेसेस जनरेट हो रही है उसको हम कितनी आसानी से अपने soils के अंदर क्या कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे, अब इसके बारे में यही देखिए, यही हमारा stress distribution है, ठीक है ना। Stress distribution का मतलब ये है कि जब लोड, कोई भी क्यू अमाउंट का लोड लगा अगर हमारे soils के ऊपर, तो उसको हम कैसे soils को क्या कर रहे हैं, soils के थ्रू, soils के ग्रेन के थ्रू हम उस स्ट्रेसेस को कैसे बड़े लार्ज एरिया में कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, इसी को हम बोलते हैं stress distribution, ठीक है, सिंपल है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, आपसे stress distribution सिर्फ नहीं पूछेगा, आपसे पूछेगा कि जो हमारा boussinesq है और westergaard है इसके बारे में आप बताइए, इनके एजम्पशन के बारे में बात करिए। देखिए एजम्पशन की बात कर रहे हैं हम, एजम्पशन। अब देखिए एजम्पशन हम किसकी बात करेंगे, यहाँ पे जो हमारे boussinesq, ठीक है, की बात करेंगे, और हम किसकी बात करेंगे, इस साइड यहाँ पे हम बात करने वाले हैं westergaard, westergaard, ठीक है, अब समझते हैं इन्होंने क्या कहा। देखिए westergaard ने ये कहा कि जो हमारी सॉइल है, जो हमारी क्या है सॉइल है, वो होमोजीनियस होनी चाहिए। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि soils को कैसा रखो, होमोजीनियस रखो, ठीक है, उसके पार्टिकल एक समान होने चाहिए, सेमी इनफाइनाइट होनी चाहिए। इन्होंने कहा कि सॉइल कैसा होना चाहिए, सेमी इनफाइनाइट होनी चाहिए, इलास्टिक होना चाहिए, ठीक है, यानी इलास्टिसिटी भी होनी चाहिए, और आइसोट्रॉपिक होना चाहिए, ठीक है, ये कहा। अब इसने क्या कहा कि सॉइल को, ठीक है, होमोजीनियस तो इन्होंने भी कहा, सॉइल कैसा होना चाहिए, होमोजीनियस होना चाहिए, बट, बट यहाँ पे ये क्या है, आइसोट्रॉपिक, यहाँ पे एन आइसोट्रॉपिक होना चाहिए, आइसोट्रॉपिक। इनके अकॉर्डिंग क्या था कि सॉइल एन आइसोट्रॉपिक होना चाहिए, ठीक है। दूसरा, इन्होंने कहा कि जो सेल्फ वेट ऑफ, जो सेल्फ वेट ऑफ सॉइल है, of soil, self weight of soils को इन्होंने क्या किया, कंसीडर नहीं किया। ध्यान से समझेंगे तो, अ, वीडियो को अच्छे से देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं थोड़ा सा शॉर्ट में भी चलूँगा, ठीक है ना। यहाँ पे सेल्फ वेट ऑफ soils को यहाँ पे हम कंसीडर नहीं करते हैं, जबकि हम यहाँ पे क्या करते हैं, दूसरे वाले में westergaard ने कहा कि हम यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हमारी soils है, ठीक है ना, इस तरीके से इस सॉइल को हम क्या करते हैं, रेनफोर्स्ड करते हैं, यानी इसको हम मजबूती करते हैं, ठीक है ना, मजबूत करते हैं, ठीक है, रेनफोर्स्ड। अब देखिए तीसरा क्या है कि any change in volume due to load is not considered. Any load या any change in volume, any change in volume, any change in volume due to load is not consider. यानी हम अगर कोई वॉल्यूम के कारण कोई भी एनी चेंज इन वॉल्यूम, अगर वॉल्यूम में कोई चेंज आ रहा है ड्यू टू लोड के कारण, तो उसको हम कंसीडर नहीं करते हैं। और इसमें क्या है कि अगर हम रेनफोर्स्ड कर रहे हैं in horizontal direction, horizontal direction with some fibre, इसका मतलब क्या है, कुछ हम फाइबर्स लगा के यहाँ पे soils को क्या करते हैं, रेनफोर्स्ड करते हैं, मजबूती प्रदान करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये कहा कि जो हॉरिजॉन्टल, देखिए हॉरिजॉन्टल रिजिड, ठीक है। देखिए हॉरिजॉन्टल कैसा होगा, रिजिड होगा, लेकिन जो वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल रिजिड होगा सॉइल, लेकिन जो वर्टिकल यहाँ पे क्या माना उन्होंने, वर्टिकली क्या कहा कि सॉइल को इलास्टिक स्टेट में रखो। वर्टिकली क्या था, सॉइल इलास्टिक हमने रखा, ठीक है, वर्टिकली। फिर हमने ये कहा कि जो हमारी सॉइल distribution यानी distribution of, distribution of stress, जो distribution ऑफ स्ट्रेस था वो कैसा था, सिमेट्रिकल था। वो कैसा था, सिमेट्रिकल हमने कंसीडर किया above vertical line, vertical line. हमने क्या कहा यहाँ पे, हमने जो distribution था स्ट्रेस का उसको हमने सिमेट्रिकल रखा above vertical line, vertical line के ऊपर। फिर अगर बात करें यहाँ पे, ठीक है ना, westergaard ने क्या कहा, westergaard ने ये कहा कि जो हमारी क्या है, इन्होंने कहा कि it is more accurate than Boussinesq theory. इन्होंने कहा कि it is, जो हमने जब एनालिसिस किया तो हमने पाया कि it is more accurate than Boussinesq theory, ठीक है। और हुक्स लॉ इस पे वैलिड हो रही थी, ध्यान से समझेंगे, इस पे क्या थी, हुक्स लॉ वैलिड हो रही थी। यानी हुक्स लॉ वैलिड का मतलब क्या था, स्ट्रेस स्ट्रेन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ हम लोगों ने देखा कि जो हमारी soils है उसमें जो एजम्पशन है boussinesq और westergaard की, ये क्या है और दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, इसके बारे में हम लोगों ने यहाँ पे बात किया। अब देखिए यहीं पे आगे हम बात करेंगे कि ये तो हम लोगों ने देख लिया, अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि देखिए यहाँ पे एक फिगर मैं बनाऊंगा, इसके थ्रू आपको समझना होगा, ठीक है, ध्यान से समझेंगे। जैसे हमने ये कहा, मान लेते हैं कि हमारा, मान लेते हैं कि ये soils है, सॉइल का कोई ये प्लेन है, मान लेते हैं ये कोई प्लेन है, ठीक है, ये कोई सॉइल प्लेन है। अब हमने ये कहा कि हम ऊपर से Q amount का लोड अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। जब Q amount का लोड हमने अप्लाई किया तो यहाँ से हमने देखा कि कुछ Y height पे, ध्यान से समझेंगे, Y height है और इसको हमने क्या कहा, इसको यहाँ से ये R बोल दिया, ठीक है ना, रेडियस, और X दूरी पे, यहाँ से Y से जो स्ट्रेसेस थी इसके X दूरी पे ये हमारा रेडियस हो गया, ठीक है। अब हमने अगर रेडियस हमें निकालना है तो कैसे निकलेगा, अंडर रूट x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर, ठीक है ना, x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर, हाइपोटेनियस का फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है।
अब हमने ये कहा कि अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इस soils के कारण अब हम इसी को स्ट्रेस को और बढ़ा रहे हैं, मतलब ये तो स्ट्रेसेस है ना, वाइड वाई डिस्टेंस पे लोड के कारण जो स्ट्रेसेस आ रहा है वो कितना आ रहा है, मान लेते हैं कि जो दूरी है वो कितनी है, वाई है। अब हमने इसको बड़े एरिया पे करना है, यानी डिस्ट्रीब्यूट हमें करना है, स्ट्रेस को क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है ओवर लार्ज एरिया। अब हमने इस एरिया को बढ़ाया जेड अमाउंट, यानी जेड हाइट, ये हमारी क्या है, Z is equal to height है। हमने जब इसको एक्सटेंड किया कुछ इस तरीके से, तो हमने ये पाया, हमने इसको क्या किया, इसको हमने क्या किया, एक्सटेंड कर दिया, ठीक है, ये रेडियस है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या कहा कि बढ़ाते हैं तो मान लेते हैं इसको कैपिटल आर कर लेते हैं क्योंकि स्मॉल are है, तो यहाँ पे भी रेडियस कितना हो जाएगा, जेड का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर, ठीक है, रेडियस। अब देखिए रेडियल स्ट्रेसेस और नॉर्मल स्ट्रेसेस, यहाँ पे क्या है, रेडियल स्ट्रेसेस, दो तरह के स्ट्रेसेस काम करने वाले हैं, एक रेडियल स्ट्रेसेस और दूसरा नॉर्मल स्ट्रेसेस, ठीक है, दो तरह के स्ट्रेस काम करने वाले हैं, ठीक है, दो तरह के। अब इससे क्या हुआ कि जेड हाइट पे, यहाँ पे जेड डिस्टेंस पे boussinesq ने क्या किया, एक फॉर्मूला दिया, ठीक है। देखिए फॉर्मूला को डिराइव नहीं करना है, फॉर्मूला को याद रखना है, because आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस बनने वाले हैं यहाँ से न्यूमेरिकल आएंगे, और न्यूमेरिकल के लिए मैंने पहले ही आपको बता चुका हूँ कि आपको क्या करना है, आपको जाना है Civil Mantraa की प्ले, प्लेलिस्ट में, वहाँ पे soils की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई हो न्यूमेरिकल की, वहाँ पे बहुत सारे पाँच छः सौ वहाँ पे न्यूमेरिकल हैं, आप देखिए वहाँ से न्यूमेरिकल को सॉल्व करिए, अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल हैं वहाँ पे जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे जो स्ट्रेस है ये सिग्मा जेड क्या है, नॉर्मल स्ट्रेस है। कैसा है, ये हमारा नॉर्मल स्ट्रेस है, नॉर्मल स्ट्रेस। अब देखिए normal stress equal to three by two pi one upon one plus R by Z, ठीक है। जेड हमारा, जेड क्या है हमारा हाइट है और आर क्या है, रेडियस है, ठीक है। इसका स्क्वायर की power five by two into Q upon Z का स्क्वायर। इतना हमारा क्या है, इतना स्ट्रेसेस हमारे क्या कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं, ठीक है। अब हमने ये कहा कि सिग्मा जो नॉर्मल स्ट्रेसेस है वो हमारा कितना लग रहा है सर, इतना लग रहा है, ठीक है। अब देखिए म्यू क्या है यहाँ पे, यहाँ पे म्यू क्या है, देखिए यहाँ पे अब जो नॉर्मल स्ट्रेसेस है, म्यू के बारे में अभी बात करते हैं, जो ये हमारा क्या है नॉर्मल स्ट्रेसेस है, इसको हम क्या कह सकते हैं, इसी को हम K B is equal to, K B क्या है, boussinesq influence factor है, इन्फ्लुएंस फैक्टर। चलो अब बात करते हैं कि जो सिग्मा आर है, ध्यान देंगे ये सिग्मा आर क्या है, रेडियल स्ट्रेस है। सिग्मा आर क्या है सर, रेडियल स्ट्रेस है। देखिए ये नॉर्मल स्ट्रेस है और ये कौन सा है, रेडियल स्ट्रेस है। फॉर्मूला यहाँ पे फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल बनते हैं। Q upon two pi under root three R square Z upon R की power five minus one minus two mu upon R R plus Z. Direct formula आपको मैं बता रहा हूँ कि यहाँ से आपको ये डिराइव नहीं करना पड़ेगा कि सर ये कहाँ से आ गया, नहीं ये कहीं से नहीं आया है, बस आपको फॉर्मूला याद करना है, बस सीधे सीधे जान लीजिए क्योंकि भटकने से कुछ नहीं मिलेगा, फालतू का कन्फ्यूज़न ही होगा, ठीक है। वैसे भी जो Geotechnical इंजीनियरिंग है बहुत लेंदी सब्जेक्ट है, आप जानते ही हैं। तो आप पॉइंट टू दी पॉइंट, मतलब कहने का मतलब क्या है कि आप सीधे पॉइंट जो है आप निशाना जो है अपने एम पर लगाइए, बाकी इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं किसकी, कि ये हमारा क्या आ गया, बॉगिनेस इन्फ्लुएंस फैक्टर आ गया, ठीक है। तो हमने क्या देखा यहाँ पे कि हम लोगों ने फॉर्मूले को भी देख लिया कि बॉगिनेस इन्फ्लुएंस फैक्टर क्या है। इसमें हम लोगों ने रेडियल स्ट्रेस और नॉर्मल स्ट्रेस, दो तरह के स्ट्रेस के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे बात किया, ठीक है। और westergaard और जो हमारे क्या थे, इन दोनों के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे फॉर्मूले को भी देख लिया, दोनों के एजम्पशंस की भी बात कर लिया हम लोगों ने। अब हम लोग यहाँ पे किसकी बात करने वाले हैं, अब देखिए यहाँ पे हम लोगों ने दोनों तो बात किया जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके अलावा भी यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट बन जाती हैं, ठीक है। जैसे अगर बात करें तो जैसे वर्टिकल, अ, स्ट्रेसेस की बात करें अगर हम, तो उसमें सर्कुलर एरिया के लिए कैसे, अ, डिराइव कर किया जाता है, डिराइव तो खैर नहीं आएगा, डायरेक्ट फॉर्मूले पे ही बेस क्या आ जाते हैं, क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो उसको हम नेक्स्ट लेक्चर्स में कवर करेंगे। फिर देखते हैं कि नेक्स्ट लेक्चर्स में हम, अ, मोस्टली तीन चार टॉपिक को कवर करने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में, जिसमें हम ये भी बात करेंगे कि जो आइसा बार, आइसो बार होते हैं और जो प्रेशर बल्ब होता है ये किस तरीके से हमारे soils के अंदर काम करते हैं और इनका क्या कार्य है, तो इनके बारे में भी हम बात करेंगे प्रेशर बल्ब के बारे में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स, लेक्चर्स में, जिसमें हम बात करेंगे प्रेशर बल्ब के बारे में, ठीक है, डिटेल में थोड़ा बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।